गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं राकेश आप लोगों को आपके अपने यूट्यूब चैनल ExamWarriors पे स्वागत करता हूं। STET से रिलेटेड जो लेटेस्ट अपडेट है और जो breaking news है उसके रिगार्डिंग इस वीडियो में बात करेंगे कि शिक्षा मंत्री का बयान आया हुआ है कि शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया जारी रहेगा और पंचायत चुनाव के बाद नियुक्ति पत्र मिलेगा। ये आज के लेटेस्ट अपडेट हैं शिक्षक नियोजन को लेकर के, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए कि मालूम चल जाएगा आपको कि क्या एक्चुअली अपडेट है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जो भी फ्रेंड्स चैनल पे नए हैं कृपया वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपडेट जो शिक्षक नियोजन से है या उसके नियुक्ति पत्र को लेकर के है या STET से रिलेटेड जो लेटेस्ट अपडेट होगा वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, अंत तक बने रहिएगा। कि जैसा कि आज के पेपर का न्यूज़ है ये कि शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया जारी रहेगी, शिक्षा मंत्री का ये बयान है। और शिक्षा पंचायत चुनाव के बाद मिलेगा शिक्षकों को नियुक्ति पत्र। ये राज ब्यूरो पटना का रिपोर्ट है कि शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने मंगलवार को कहा है कि राज्य में पंचायत चुनाव आचार संहिता लागू होने के बावजूद तकरीबन सवा लाख प्रारंभिक माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया जारी रहेगा, क्योंकि मूल रूप से छठे चरण की नियोजन प्रक्रिया पूरी कर ली गई, सिर्फ औपचारिकताएं रह गई है। उन्होंने बताया कि पंचायत चुनाव पंचायती राज संस्थाओं के जनप्रतिनिधियों के कार्यकाल खत्म होते ही शिक्षा विभाग की ओर से तमाम नियोजन इकाइयों में परामर्शी समितियों का गठन कर दिया गया है, इसलिए शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया प्रभावित नहीं होगी होनी चाहिए। बता दें कि छठे चरण में चौरानवे हज़ार पदों पर प्रारंभिक शिक्षकों और तीस हज़ार बीस पदों पर माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया चल रही है। सातवें चरण की शिक्षक नियोजन को प्रकाशित होगा शिक्षक नियोजन को प्रकाशित होगा विज्ञापन। शिक्षण विभाग शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने बताया कि छठे चरण की नियुक्ति प्रक्रिया संबंधी काउंसलिंग दिसंबर तक चलेगी। इससे पहले छठे चरण की काउंसलिंग और बहाली प्रक्रिया से यह स्पष्ट हो जाएगा कि प्रारंभिक माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों के कितने पद खाली हैं। तो ये बात थी। और इसके बाद एक और न्यूज़ आ रहा है निकल के कि कि मोबाइल ऐप से होगी विद्यालयों की निगरानी, ऐप पर भेजी जाएगी बिना सूचना गायब रहने वाले शिक्षकों की सूची, की जाएगी सख्त कार्रवाई की अनुशंसा। राज्य के सभी सरकारी प्रारंभिक माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों की निगरानी बेस्ड मोबाइल ऐप से होगी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने बताया कि विद्यालयों में शिक्षकों की उपस्थिति और शिक्षण कार्य पर नज़र रखने के लिए बेस्ट मोबाइल ऐप सभी जिलों के अधिकारियों को उपलब्ध कराया गया है। साथ ही प्रत्येक माह कौन अधिकारी कितने विद्यालय का निरीक्षण करेंगे और जांच रिपोर्ट मोबाइल ऐप से मुख्यालय को भेजेंगे, इसकी जवाबदेही भी तय की गई है। बिना सूचना गायब शिक्षकों की खैर नहीं। अपर मुख्य सचिव ने बताया कि प्रत्येक माह जो अधिकारी जिस विद्यालय में निरीक्षण करेंगे उससे संबंधित फोटो भी ऐप पर अपलोड करके भेजेंगे। बिना सूचना गायब रहने वाले शिक्षकों की पूरी रिपोर्ट भी ऐप पर अपलोड करके भेजेंगे। कक्षाओं में शिक्षकों और बच्चों की मौजूदगी को भी तस्वीर खींचकर ऐप पर भेजेंगे। गायब शिक्षकों पर सख्त कार्रवाई की अनुशंसा करेंगे। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।